आज टेलीविजनों पर कई प्रकार की संसनियां हमारे बीच में आते हैं और हम सब विचलित हो जाते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है और कैसे हो रहा है यूरिया प्रेस्टिसाइस के माध्यम से धर्ती तो बंजर हो यी रही है उसके द्वारा निर्वित सबजियां दाले चावल फल फ्रूट खाने से हम स्वैम भी जरजर हो रहे हैं आज इस समय पर गववईश हमारे लिए कितना बड़ा एक वर्दान है ये हमें समझना होगा गववी ज्यान के अनुसंधान करताओं ने अपने अनुसंधान में पाया कि यदि हम किसान भाई देश भर के अंदर बिना कैमिकल की खेती करना प्राणम कर दें तो हम स्वेम खुशाल होंगे और पूरी मानव जाती को एक स्वस्त जीवन हसता हुआ खिलता हुआ एक परिवार दे दें गवी ज्ञानन संधान के अंदर ये जानकारियां प्राप्त हुई उन जानकारियों के अधार पर हमारे विझ्ञानकों ने वर्तमान गाएमूतर के सदूपयोग किसान भाईयों को बताया कि आप नीम की पतियां लेकर एक मठके के अंतरकत गाए मुत्र डाल कर 45 दिन बाद ये एक पंच गव्या धारित कीट नियंतरक तेल अदबुत हमारी फसल के लिए त्यार हो जाएगा और इसमें यो यूरिया और प्लेस्टिसाइज इस्तमाल करने से जो जहर फलों में और सबजियों में जाने के कारण मानव जाती के शरीर को ब्यानक रोगों से घेर रही थी वहें रुकावट तुरंत देखने में आएगी क्योंकि गां मुत्र के अंदर प्राकरतिक 24 प्रकार के कैमिकल हैं इसी के अंतरगत हमारे विज्यान के अनुसंधान करताओं ने गां मुत्र के अंदर जब रिसर्च किया और बड़नी ताजूब हुआ कि उस गाए मुत्र के अंदर जो अदभुत, केमिकल्स, जो पूरी प्राणी मात्र के लिए ही नहीं, इस बंच तत्व को पुष्ट करने के लिए जरूरत है। और गउ माता ने हम पर इस प्रकार के अपार किर्पा की और हमें सत्वुद्दी दी कि मेरे बच्चों आओ, मेरे गउमुत्र के उपर अनुसंधान करो और गउमुत्र से अनेक प्रकार की खेती करने की विधी प्रारम करो। और उसी विधी में हमारे अनुसंधान करता होने जब गवमुत्र पर अनुसंधान किये तो बहुत इताजुग हमें भी हुआ विशुकों भी हुआ और चाइना से दो गवमुत्र अधारित कीट नियंत्रंग करने के लिए फसलों को हरा भरा पोस्टिक बनाने के लिए पेटे हुए मुझे बहुत हर्ष हो रहा है और यह आवान करना चाता हूं कि जितने किसान भाई हमारे विशे को देख रहे हो वो किर्पयाकर गव मैंशधारित खेती समझने के लिए और समझाने के लिए हमारे गविज्ञान के अनुसंधान करताओं से जल्द से जल्द मिलने का प्रियास करें और पूरी मानव जाती को एक पोस्टिक आहार के रूप में फल, सबजियां और अनाज देने का प्रियास करें